जी सर, क्या कहना चाहेंगे सर आप?
कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक सर।
अच्छा, मैं एक दो बैकग्राउंड में मैं यूट्यूब पे सुन रहा था तो एक वो जो भाई आया था आपके पास कि बिग बैंग में आपका कि आपका अंधी तकलीद आपकी बिग बैंग की, तो उस पे मेरे को दो पॉइंट टेकअप करने थे।
हुँ, हुँ।
अ, आप अपना ओपिनियन भी दीजिए और मैं भी कुछ शेयर करता हूँ कि जो रिलीजियस माइंड और जो साइंटिफिक माइंड है उनके बीच का एक फर्क बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया गया है। फॉर जो एक रिलीजियस जो एक मजहबी माइंड होता है उसके लिए समथिंग कुछ होता है जो कि नोएबल है, कुछ होता है जो कि अननोएबल है।
हुँ।
ओके, जो साइंटिफिक माइंड होता है, जो रैशनल माइंड होता है, उसके लिए there may be something that is unknown, कुछ ऐसा हो सकता है कि जो अभी अननोन है, पर ऐसा कुछ नहीं हो सकता जो कि अननोएबल है। ओके, कि इसीलिए आप ये देखेंगे कि जो साइंटिफिक माइंड है वो God of the gaps argument को कभी एंटरटेन नहीं करेगा।
हुँ।
ओके, वो कभी भी ये नहीं बोलेगा कि ये चीज हमें पता नहीं है देयरफॉर गॉड। वो किसी और वजह से, इमोशनल रीजंस की वजह से वो गॉड क्लेम में बिलीव कर सकता है, बट वो कभी ये नहीं बोलेगा कि हमें पता नहीं है इसलिए वो है, because वो ये अंडर फंडामेंटली ये मान के चल रहा है कि आ, कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो मैं कभी नहीं जान सकता।
हुँ।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। I think यही माइंड, यही चीज आप भी लेके चलते हैं कि ये मुझे पता नहीं है, पर अगर मैं टाइम लगाऊंगा तो ये मुझे पता चल सकती है, which is the difference. So that was that was one that was one point.
hmm. और इसके और ये नोएबल और अननोएबल की बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और इसमें ऐसी चीजें भी हैं कि साइंटिफिक माइंड के साथ साथ वो जब तक वो अननोएबल चीज रहती है तब तक जब तक आपको जब तक वो आपकी नोन नहीं बन जाती और जब तक वो नोन नहीं बन जाती तब तक साइंस जो है कोई ऐसा बिलीफ नहीं दे देती कि हम साइंसदान हैं तो इसलिए ये मान जाओ कि मल्टीवर्स है या ये मान जाओ ये ऐसे है।
Hmm. या हाँ।
साइंसदान जो है इनसे ज्यादा ह्यूमिलिटी पोजीशन और ये साइंसदान इंडिविजुअली तो कुछ और भी हो सकता है, लेकिन साइंस की जो पोजीशन है वो तो इतना हम्बल है, वो कह देते हैं कि हमें नहीं पता।
जो प्रोसेस है
मैं भी एक डॉक्यूमेंट्री देख रहा था क्योंकि मुझे हमेशा से ये क्वेश्चन बड़ा बॉदर करता रहा और, और जब से मुझे फ्लैट यूनिवर्स की समझ आई है कि यूनिवर्स का एज क्या होगा, और आप भी खैर फिजिसिस्ट हैं, आप भी हमें थोड़ा समझा दीजिएगा।
हम्म, हम्म,
ये मैं अभी डॉक्यूमेंट्री एक देख रहा था और उसमें उसने कहा कि हमें ये सोचने की जरूरत ही नहीं है कि ये ये क्वेश्चन ही इनवैलिड है कि यूनिवर्स का एज क्या है क्योंकि यूनिवर्स का कोई एज हो ही नहीं नहीं हो हो सकता है नहीं है।
हम्म, नहीं हो सकता।
उसने उसने भी यही उसने भी यहाँ पे भी ये कहा मैं Sean Carroll was the one उसने कहा कि हम देखते हैं हर चीज़ का खदोखाल होता है, हम समझते हैं कि इस चीज़ की कोई अब अब जब आप तसव्वुर करते हैं and this was something new that probably शायद मुझे गलत समझ आया हो या लेकिन लेकिन it made sense but at the same time क्योंकि हम कॉमन सेंस को बीच में डालते हैं एंड कॉमन सेंस तो वहीं तक ही जा सकती है जहाँ तक हमारा नोन नॉलेज होता है।
हाँ। hmm. hmm. हुँ।
अननोन के ऊपर कॉमन सेंस नहीं लग सकती।
हुँ।
अब जब अब जब बिग बैंग हो रहा है, स्पेस और टाइम एक्सपैंड कर रही है, if you can do a thought experiment कि जब वो स्पेस और टाइम एक्सपैंड कर रही है तो तब भी तो, तब तो उसका एज होगा ना।
हुँ। हुँ। हुँ।
If it can have an edge at that point, then why could not have an edge?
नहीं। नहीं।
Why?
Because Because as जिस एज की आप बात कर रहे हैं, वो डिफाइन ही 3 एक्सिस पे होता है।
Explain to me. Yes.
X, Y and Z ठीक है?
Yes.
अगर आप उस एज की बात करेंगे और स्फेरिकल बाउंड्री जैसे आप ये बोलोगे कि वो एक्सपैंड कर रहा है तो हमें सोच के ये लगता है कि उसकी एक स्फेरिकल बाउंड्री होगी।
Yeah, yeah. Hmm.
पर नहीं, एक्चुअली में स्पेस उन 3 एक्सिस को डिफाइन करता है। मतलब आप ये देखो आप आप देखोगे ना कि वो जो 3 एक्सिस है, आप पूरी स्पेस में किसी भी पॉइंट पे चले जाओ, ठीक है?
Hmm.
जहाँ से आपको 3 एक्सिस दिख रहे हैं that go on for infinity in opposite direction.
Yes.
एक plus X minus X, plus Y minus Y, plus Z minus Z.
Uh,
ये 3 एक्सिस आपस में परपेंडिकुलर है और यही स्पेस को डिफाइन करते हैं। करेक्ट? आप स्पेस में Space में आप कोई किसी भी पॉइंट पे चले जाओगे, आप ये तीनों एक्सिस खींच सकते हो।
I get that. Ji. Yes.
Okay. अब अगर आपने ये तीनों एक्सिस खींच लिए, इसका मतलब ये है कि आप उससे किसी भी डायरेक्शन में जाओगे ओके, तो you are not hitting a brick wall.
Hmm. Yeah.
आप कहीं ऐसी कोई वॉल नहीं हिट कर रहे।
Yes.
ओके, तो आप ये देखोगे कि जब स्पेस एक्सपैंड कर रही थी, मान लो जब उसका डायमीटर जो था वो वाज 1 मीटर।
One light. Yeah, yeah, okay, yeah, sure.
वो 1 metre मैं बोल रहा हूँ बहुत ही छोटा, एक एक मीटर का उसका डायमीटर था।
Hmm. Hmm. Hmm.
उसमें आप बिल्कुल सेंटर पे खड़े होके जब आप वो Points खींचोगे, ठीक है?
Yes.
जब वो आप वो एक्सिस बनाओगे, उनकी एक्स वाई जेड के एक्सिस बनाओगे, उन सबकी जो टोटल लेंथ होगी वो 1 मीटर, 1 मीटर, 1 मीटर निकल के आएगी, ठीक है?
X, Y, Z, yeah, yeah. Yes. Yes.
उस एक्सिस से आगे उसका कोई मतलब नहीं है। लेकिन आप उस 1 मीटर के एंड पे जाके भी जब आप एक्सिस बनाने शुरू करोगे, करेक्ट?
तब भी एक्स, वाई, ज़ेड ही होगा। Yes.
तब भी वो तब भी वो तीनों एक्स वाई जेड ही होंगे और उन एक्सिस की जो शेप होगी that will be along the curvature of the big क्योंकि उस टाइम पे स्पेस फ्लैट नहीं था, स्पेस आज फ्लैट है।
<laughs> Right. Right.
ठीक है?
Right.
उस टाइम पे स्पेस because इतना सारा मास इतनी छोटी सी स्पेस में था, तो स्पेस जैसे आपने अभी देखा ना ग्रेविटी क्या होता है?
उसका Yes.
Gravity is कर्वेचर ऑफ स्पेस जो मास की वजह से बनता है।
And time. Space fabric, yeah. Space fabric है, yeah.
स्पेस टाइम के Fabric में जो कर्व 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 आता है because of mass, that is gravity, right?
Hmm. Yes.
तो जब आप उसके एज पे चले जाएँगे, जब भी आप जो स्पेस की बाउंड्री है, वहाँ जाके जब आप वो तीनों एक्सिस बनाएँगे, वो तीनों एक्सिस भी फिर से बन सकते हैं।
वो उतना ही होगा।
तो ये स्पेस का एज नहीं है, ठीक है? ये आपकी नेविगेशन और आप अब स्पेस इतनी बड़ी है और स्पेस का नेचर ऐसा है कि आप उन तीनों एक्सिस पे चलेंगे तो आपको तो लगेगा कि आप सीधे ही जा रहे हैं।
राइट। यस।
जैसे अगर आप इक्वेटर पे खड़े होकर नॉर्थ पोल की तरफ चलना शुरू करते हैं, ठीक है?
हुँ।
तो आपको तो पूरे रास्ते यही लगेगा कि मैं सीधा ही चल रहा हूँ। मेरी मेरे उसमें कोई कर्वेचर नहीं है।
यस।
मेरी चाल में कोई कर्वेचर नहीं है।
हुँ।
There is no edge. But actually में क्या हो रहा है कि आप स्पेस के फैब्रिक के साथ, आप अर्थ के सरफेस के साथ कर्व करते हुए जा रहे हो। तो इसी तरह जब आप स्पेस में किसी भी पॉइंट पे चले जाओगे, आप ये तीनों एक्सिस जो कि आपस में एक दूसरे से परपेंडिकुलर हैं, आप खींच सकते हो। ओके, और इसका मतलब ये है कि आप एज पे खड़े होके भी आपको ये नहीं लगेगा कि कुछ there is nothing beyond.
यस। आप एज पे नहीं हैं। You are on edge, yes, right.
आप तीनों डायरेक्शन में
Right, right. ये ऐसे ही है जैसे अगर हम ये ऐसे ही है जैसे अगर हम नॉर्थ पोल पे जाके खड़े भी हो जाएँ, the most most northern pole as well, even at that point, from that point of reference दुनिया फिर भी गोल ही होगी आपके लिए।
hmm. And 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 you will अगर हाँ, अगर जैसे आप नॉर्थ पोल पे चल रहे हो, जैसे ही आपने नॉर्थ पोल क्रॉस किया, ऐसा नहीं होगा कि आप ये बोलोगे कि अब मेरा कोई नॉर्थ नहीं है।
दुनिया के हुँ। हाँ।
ओके, आपका नॉर्थ ज, ज, जब आपने क्रॉस नहीं किया था, तब आपका जो नॉर्थ था उससे रिवर्स हो गया, जैसे ही आपने Cross किया।
Yes. Yes. Yes, yes.
ठीक है, लेकिन north है अभी आपका भी।
I I I I I think I got that point. मुझे इसकी पहले भी समझ आ गई थी, लेकिन एक ये थॉट एक्सपेरिमेंट है कि if let's just say if you are a multiverse, let's just say and the multiverse के बबल्स हैं, and we are from a different multiverse और ऐसी मल्टीवर्स थी कि you know the again I know कि स्पेस टाइम के जो जो इस यूनिवर्स के जो लॉज ऑफ फिजिक्स हैं वो उससे मैच नहीं करेंगे and the light will never go across etcetera, even the light will not go across और लाइट अगर अक्रॉस नहीं जाएगी across the universes then you can't really see it कि उस यूनिवर्स में क्या हो रहा है।
हम्म, हाँ। hmm, हम्म, हम्म।
But my point is again ये कॉमन सेंस अप्लाई कर रहा हूँ and that's why <laughs> which is a which is a dull question कि अगर हम देख रहे हैं स्पेस टाइम में तो हम उससे बाहर निकल के नहीं देख सकते ना।
या या please. hmm,
आई I get that. इस यूनिवर्स से तो हम बाहर, अगर एक मल्टीवर्स है, let's say they have a, उसके पास एक तरीका है कि उस बबल को देख सकती है, तो उसका तो उसे एज नजर आएगा ना, if he can zoom enough.
हम्म। Again so ये ये तो वही बात हो गई जैसे फ- मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप एक स्फेयर के ऊपर खड़े हैं, मान लो आप एक चींटी हो जो एक Sphere के ऊपर खड़ी है, ठीक है?
Hmm. Yeah. Yeah. Hmm.
आपको स्फेयर का कभी एज नजर आएगा?
No.
नहीं आएगा ना।
नो.
लेकिन मान लो क्योंकि आप एक 2D आपका विजन प्लेन है और आप किसी भी पॉइंट पे एक 2D projection of a 3D object देख सकते हो।
Yeah. Mm.
लेकिन अब आप एक डायमेंशन बढ़ा दो उसकी, ठीक है?
Yeah. Mm.
अब आप उसकी एक डायमेंशन जब आप बढ़ा देते हो तो आप आप तो वो पूरा स्फेयर देख सकते हो ना, because आपकी विजन 3D में है, ठीक है?
Yes. Mm.
तो अगर कोई एक ऐसी, it's not just multiverse, क्योंकि मल्टीवर्स में जो दूसरे यूनिवर्सेस होंगे वो भी अपने स्पेस टाइम के लिए लिमिटेड है।
Mm. Yes.
Let's say इसको सोचने का ये तरीका है, कोई अगर ऐसी एक फोर डायमेंशन, मान लो स्पेस की एक चौथी डायमेंशन हो, हमारी पर्सपेक्टिव तीन डायमेंशंस के लिए लिमिटेड है।
Mm.
मान लो अगर कोई एंटिटी है, कोई सुपर एंटिटी है that can perceive all four dimensions, तो उसको ना सिर्फ हमारा एज नजर आएगा,
Yes. Mm. Mm. उसको हम पूरा नज़र आएगा।
that thing can see, that thing can see everything in our universe at the same time.
Yeah. There's one more ये स्पेशल uh, um, dimensions के ऊपर मैं I, I did a bit of research a while ago.
Hmm.
लेकिन उसमें ये postulate किया जा रहा था कि if a fourth dimensional creature या fourth dimensional universe which उसकी जिस तरह हम 2D में हमें 3D के का इमेज पड़ सकता है, परछाई दे
Hmm. Hmm. We, हाँ, एक परछाई दिखती है, हम एक 4D यूनिवर्स की 3D परछाई होंगे।
यस एग्जैक्टली।
या
तो हाँ, तो हमें वो नजर आ सकती है क्योंकि इ- इसकी भी कोई कोई हतमी थ्योरी तो नहीं है। I mean I think people can hypothesize.
so it's नहीं, बट द थिंग इज, इसके लिए आप क्या करते हो, ये ये ना एक बहुत लाजमी क्वेश्चन है, पर इसका आंसर देने के लिए ना हम कहाँ जाते हैं, हम मैथमेटिक्स में जाते हैं, ठीक है?
राइट.
तो क्या होता है कि हमें कैसे, अगर हम एक, आपने टेसरैक्ट नाम का देखा होगा, 4D object जो है उसकी 3D जो प्रोजेक्शन होती है वो आप अगर स्क्रीन पे डाल सकें कुछ खोल के तो that will be easier to explain.
Yeah yes yes yes. Yeah yeah ए, मैं आपको इसकी वीडियो ही दिखा देता हूँ।
Hmm, sure.
It would be even better. Uh,
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये बहुत डीप क्वेश्चन है, क्योंकि इसी क्वेश्चन की जो लेवल है, इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए it was one of the, मतलब वो शुरू की कुछ रीजन थी जिसकी वजह से स्ट्रिंग थ्योरी इन्वेंट हुई थी।
yes. And I uh,
Okay, तो ये देखो, ये एक टेसरैक्ट है, ये क्या है, this is a 3D projection, ये एक 3D प्रोजेक्शन है of a four dimensional object. अगर एक फोर डायमेंशनल ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है इन फोर डायमेंशंस, तो थ्री डायमेंशंस में उसकी जो परछाई है वो हमें कुछ ऐसी दिखेगी,
right. Right.
राइट? अब यस, ये जैसे ये एक थ्री डायमेंशनल क्यूब की टू डी परछाई है,
Yes. Yes. Okay.
राइट? तो अब क्या होता है, अब आप टेस्ट करना चाहते हो कि हम देखना चाहते हैं कि क्या कोई ऐसी फोर्थ डायमेंशन है जिसकी जब हम थ्री डी प्रोजेक्शन करें तो हमारा थ्री डी यूनिवर्स निकल के आता है।
ओके, क्योंकि आपने ये वैलिड हाइपोथेसिस तो है कि अगर कोई 4D सुपर यूनिवर्स है, उसकी 3D परछाई दिखने में बिल्कुल हमारे जैसी दिखेगी अगर वो 3D स्पेस के साथ इंटरसेक्ट करती है।
Right. Yes. Right.
प्रॉब्लम इसमें ये है कि जब हाँ।
No, no, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। आ, आपने कहा कि 4D यूनिवर्स में जो 3D ऑब्जेक्ट्स होंगे वो वैसे ही दिखेंगे जैसे हमारे यूनिवर्स में 3D ऑब्जेक्ट्स नजर आते हैं।
हम्म, वो सिंपलर दिखेंगे। जैसे आप ये देखो अगर राइट, क्योंकि 3D ऑब्जेक्ट्स 2D में सिंपलर दिखते हैं जब आप उनको प्रोजेक्ट करते हो, कटे हुए दिखते हैं, उनकी एक शैडो दिखती है, ठीक है।
Oh, right. Right, right. Right. यानी यस, यस. या yes. Right, right.
तो इसी तरह जब हम ये देखते हैं कि 4D यूनिवर्स जब 3D में दिखेगा, ठीक है, तो क्या होगा?
Right.
तो वो दिखेगा it pops into existence out of nothing, okay, and then it goes into nothing.
चलिए। Right.
Imagine आपकी एक स्फेयर है, एक जिसको आप एक, अ, बबल, एक सॉर्ट ऑफ, अ, स्क्रीन के थ्रू पास करते हैं, ठीक है।
Right.
तो होता क्या है कि जब आप स्क्रीन के थ्रू उसको पास करेंगे तो पहले आपको क्या दिखेगा, एक डॉट दिखेगा, फिर more of that sphere will intersect with the screen.
Right.
इसको पॉज कर दीजिए, मैं इस पे आता हूँ।
जी, जी, सॉरी। जी।
राइट, हाँ। तो वो जो स्फेयर है जब वो पेपर से इंटरसेक्ट करेगा तो पहले आपको एक डॉट दिखेगा उस पेपर पे, फिर धीरे धीरे वो डॉट एक्सपैंड करता जाएगा जब तक वो एक सबसे बड़ी डिस्क नहीं बन जाती इक्वल टू द स्फेयर का रेडियस।
राइट। राइट।
फिर वो डिस्क छोटी होनी शुरू होगी as the sphere passes on the other side,
Right.
correct. And जो हाँ, हमें उसका सिर्फ एक सरफेस दिख रहा है, ठीक है, और फिर it will become a dot and then it will disappear, ठीक है, वो गायब हो जाएगा उसके बाद।
Yes, क्योंकि हमें सिर्फ या राइट। यस। राइट। या
अब, अब हम यही सोचते हैं कि थ्री डी, फोर डी स्फेयर अगर थ्री डी में इंटरसेक्ट होगा तो क्या होगा, एक छोटी सी बॉल निकलेगी,
राइट।
ओके, फिर वो एक्सपैंड होगी, फिर वो एक्सपैंड होगी, होगी, होगी until it's maximum, and then it will start contracting and then it will go away,
राइट। Right. Right.
ठीक है,
उसका पूरा एक डायमेंशन मिस कर रहा होगा, जिस तरह 2D में पूरी उसकी जो डेप्थ और विड्थ जो है वो नहीं आती, सिर्फ एक यानी एक डब्बा है, 2D वाले को सिर्फ उसकी एक ये प-, ए, एक चीज नजर आएगी।
बिल्कुल, हाँ, हम्म, हम्म,
और उसी तरह जब हम 4D वाली जो ऑब्जेक्ट होगी उसकी भी एक पूरी डायमेंशन होगी जो हमें नजर नहीं आएगी, but would that also be only for, uh, obviously that's comparable to, to, 2D में, और अब 3D में हम ये देख रहे हैं कि फेयर इनफ, लेकिन बट इट इज ये हाइपोथेटिकल है, बट और आई मीन जब ये 5D में जाएगा तो ये तो और कॉम्प्लेक्स होता जाएगा।
एग्जैक्टली, हाँ, अब एग्जैक्टली, लेकिन अब हम आते हैं इसके अंदर, इनमें ना एक एक्सिस शेयर हो रहा है, ओके, जो एक्सिस थ्री डी और टू डी को एक्सिस जो बाइंड करता है वो है टाइम।
Right. Right.
जैसे अगर मैं एक चींटी हूं जिसको मैथ्स आती है, जो उस पेपर पे खड़ी है और जो टाइम गिन सकती है, Okay, तो वो क्या करेगी, वो बोलेगी अच्छा टाइम इक्वल टू जीरो पे ये इतना छोटा था, टाइम इक्वल टू वन पे ये बड़ा हुआ, टाइम इक्वल टू पे और बड़ा हुआ, टाइम इक्वल थ्री पे ये हुआ, टाइम इक्वल फोर पे सबसे बड़ा हुआ, फिर छोटा हुआ, फिर छोटा हुआ, फिर गायब हो गया।
Yeah. Right.
तो जब मैं इसके ऊपर कैलकुलस लगाऊंगा तो मैं एक्चुअली उस स्फेयर को इमेजिन कर सकता हूँ, उस स्फेयर की इक्वेशन जो है निकल के आ जाएगी, समझ गए?
Right. Right. Right, right. Yes.
क्योंकि टाइम वो तीनों डायमेंशन शेयर कर रही है, तो जो चौथी डायमेंशन होगी वो भी हमारा टाइम हमारे साथ शेयर करेगी।
Right.
अब हम कोशिश करेंगे ये निकालने की कि क्या कोई ऐसी इक्वेशन है जो कि ऐसी कोई 4D shape represent कर सकती है जिसकी 3D परछाई हमारा यूनिवर्स हो।
Yeah, yeah.
अब इनमें कुछ चीजें निकल के आती हैं, कुछ सॉल्यूशंस होते हैं इन ऐसी इक्वेशंस के, पर उसमें जो चीज आके फंसती है
Right.
वो होती है ब्लैक होल्स,
Okay.
क्योंकि ब्लैक होल एसेंशियली है एक डिसकंटिन्यूटी इन स्पेस,
Hmm.
ओके, और हर discontinuity in 3D space, okay, वो पॉइंट करेगी into a discontinuity in 4D space also, समझ रहे हैं?
So दोबारा बताएँ। नो, नो दोबारा बताएँ।
जो हर डिसकंटिन्यूटी 3D space में जो डिसकंटिन्यूटी है ना, वो 4D space में भी एक होल को पॉइंट करेगी।
हाँ।
आप समझे? जैसे अब मैंने जो स्फेयर का एग्जांपल दिया, स्फेयर के एग्जांपल में उस स्फेयर में आप एक होल कर दीजिए through the centre, Right.
राइट, हाँ। हुँ। Right, right.
अब क्या होगा कि एक पॉइंट आएगा जब आपको बाकी पूरी डिस्क दिख रही है पर उसका एक बीच का पार्ट मिसिंग है, जब आप उसकी 2D परछाई देखते हैं, ठीक है।
Yes. Yes.
अब डिपेंडिंग ऑन कि वो 2D परछाई कितनी मिसिंग है थ्रू द स्पेस, थ्रू वो 2D space, राइट,
Hmm.
आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 4D मतलब 3D स्पेस में उसकी शेप क्या रही होगी उस ऑब्जेक्ट की। तो प्रॉब्लम यह है कि ब्लैक होल्स जो हैं वो सिर्फ स्पेस में ही डिसकंटिन्यूटी नहीं है, वो टाइम में भी डिसकंटिन्यूटी,
Right, yes.
ओके, वो पूरे स्पेस टाइम में है। तो अब इसके आगे ना थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाती है इसकी mathematics to get into without differential equation.
We are already very struggling. हम अभी अ, we are already struggling a lot.
हाँ
<laughs> अच्छा
हाँ, अब क्या होता है इसमें, इसमें बहुत मतलब मैंने बहुत सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि एक स्फेयर, हाँ, ये एक स्फेयर है, उस पे गायब हो रही हैं चीजें उस तरह से।
अभी ये सिंपल है। या
लेकिन आप ये समझिए कि इसको करने के लिए जो मैथमेटिक्स होती है वो मैथमेटिक्स भी थोड़ी स्पेशल मैथमेटिक्स इन्वेंट करते हैं हम इसके लिए, ठीक है, जो कि
ओके।
सॉर्ट ऑफ सेट थ्योरी और उसके अ, डिफरेंशियल थ्योरी मतलब कैलकुलस से मिलके बनती है।
अच्छा।
बट अभी ये जो ये सारी पॉइंट है, अगर हम एक पॉइंट पे ये मान लेते हैं कि हम जान ही नहीं सकते कभी ये चीज़ें या हम कभी इनके बारे में सोच ही नहीं सकते तो हमने कुछ भी नहीं किया होता।
हुँ। हुँ। एग्ज़ैक्टली।
हमने हमने कुछ भी दिमाग नहीं लगाया होता।
एग्ज़ैक्टली हाँ। ओ ओ
ओके, तो ये और इस बात पे मतलब अच्छी खासी लड़ाइयाँ होती हैं।
हाँ, I can imagine.
मैं किसी से डिस्कस कर रहा था कि अ, जितनी sort of heated discussions channel पे होती हैं, उससे बहुत ज़्यादा हीटेड डिस्कशंस हो जाती हैं कॉन्फ्रेंसेस में।
<chuckles> O O over 3D and fo- 3D versus 4D और 4D
3D, 4D, 5D, multiverse, string theory string theory की 11 डायमेंशंस वाली जो लड़ाई है, वो मतलब उसपे अ, उसपे मुक्के हाँ, उसपे मुक्के-वुक्के चलने वाले थे, जहाँ तक मैंने जो स्टोरी सुनी है उसकी।
या, या, या। वो तो नहीं समझ आई मुझे। मैंने बड़ी डॉक्यूमेंट्रीज़ देखी उसपे, मुझे नहीं समझ आई। रियली?
हाँ, उसपे बि- बिटवीन प्रोफेसर झगड़े ब झगड़े होने वाले थे।
Between professors? Right.
नुआंस एथी एथियस्ट साहब, ये एक तो पहले तो बहुत ही इंप्रेसिव आपका लेक्चर था। सेकंडली मैं पूछना चाहूँगा आप कौन से कैंप में हैं?
Thank you. Yeah.
अ, स्ट्रिंग थ्योरी में हैं, लूप क्वांटम ग्रेविटी में, आप कौन से कैंप में हैं?
मैं actually uh, I am the mathematician जो है मेरा वो स्ट्रिंग थ्योरी मानना चाहता है।
<chuckles> यस, यस, यस।
ठीक है, लेकिन लेकिन क्योंकि वो एलिगेंट बहुत है। पर जितना भी एविडेंस अभी तक मिलता है वो लीनिंग मोर टुवर्ड्स अ, एलक्यूजी है।
Right. Right.
क्योंकि अ, लूप क्वांटम ग्रेविटी क्या है कि it it connects very well to some things that we observe. For example quantum entanglement जो है, वो लूप क्वांटम ग्रेविटी से बहुत एलिगेंटली एक्सप्लेन हो जाती है।
हुँ। राइट।
अ, and also I will just say कि मेरा कोर फील्ड फिज़िक्स नहीं है। Physics is like my my it's my passion it's my passion.
Secondary अच्छा।
नौकरी अ, इज़ मोर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
Okay. Yeah, but uh, yeah, fair enough. और and and by the way nuanced atheist ये अपनी पीएचडी भी कर रहे हैं हमने सुना, यही कर रहे हैं? Is that true?
हाँ जी, हाँ जी, अभी मैं अभी अपनी पीएचडी
Yeah.
नहीं, आई थिंक ये बहुत इम्पोर्टेंट था आपका बिकॉज़ हम एक तरफ जहाँ हम बिलीफ्स को डिस्पेल करते हैं, वहाँ इस साइंस का फ्लेवर दिखाना, एक झलक दिखाना भी बहुत
सेकंड
वाह!
ज़रूरी है बिकॉज़ इसका नशा एक भी मोमिन जो अगर इसको खोलेगा, उसको जो नशा चढ़ गया ना, उससे फिर बाहर नहीं आएगा।
हुँ।
तो ये थैंक यू सो मच।
और ये
नहीं, नहीं, ये पूरी लाइफ ले लग जाती है इसमें।
नहीं, लेकिन उसका तजस्सुस जो है ना मैंने आपको ये जो मुझे पहली दफ़ा ये तकरीबन कोई साल पहले मैंने स्पेशल डायमेंशंस को समझने की कोशिश की थी।
हुँ।
और ऑब्वियसली मुझे समझ तो अभी भी नहीं आई, लेकिन मुझे कुछ अंदाज़ा हुआ है और जब हम उसको कंपेयर करते हैं ना 3D को की छवि 2D पे और आपने ये बड़ा अच्छा बताया कि हम उसके अंदर होल करेंगे that piece will be missing again. That's again a very good analogy.
hmm.
लेकिन जब ये टेसरैक्ट की, एक मैंने पेंडुलम का देखा था कि 4G पेंडुलम होगा, उसकी ह- हम वो हमारी 3D वर्ल्ड यूनिवर्स में से 1 सेकंड के लिए गुज़र के जाएगा।
हुँ। हुँ।
तो वी विल जस्ट सी के where does it come from, where does it go? तो ख़ैर उसको मैंने देखा कि ये ची- ये जो इस तरह ये जो 4D का जो कांसेप्ट है ना स्पेशल ड- ये रिलिजियस अपोलोजिस्ट को बड़ा पसंद आ रहा।
यस। हुँ।
और ये इसमें कह रहे हैं कि जो जिन जिन भूत जिन भूत जिन भूत 4D में है, वो 3D में आते हैं तो हमें नजर आते हैं साया कहीं से आया है, <laughs> ये भूतनी का बच्चा आया है।
वो गॉड्स को हाँ। हाँ।
<laughs> तो ये ये again classic god of the gaps, तुंदा बीच में जो आया तुंदा बीच में।
ये मतलब फिर
इवन if they से, अगर हम इसको भी मान लेते हैं कि इसमें जिन और भूत जो है 4D में है और हिम, और हम इसको समझ पा रहे हैं थ्रू मैथमेटिक्स, तो ये तो जो दावा है इसका मतलब we are getting closer and closer to your so called God.
हम्म।
और ये फिर गॉड कैसा रहा जो हमें समझ आ रहा है, you know, so all these things ये अपने पैर पे classic god of the gaps की इनकी प्रॉब्लम है और उसमें हर चीज में गॉड डाली जा रहे हैं।
हाँ।
नील डिग्रास टाइसन का बड़ा अच्छा कोल है, वो कहता है if you going to fit God in everything, अगर आपने खुदा को हर चीज के अंदर फिट करना है और साइंस उन चीजों को भरती जा रही है उन खलाओं को, तो इसका मतलब ये है कि खुदा एक हर वक्त दूर होती हुई चीज है और दूर होते होते वो ना होने की तरफ जा रहा है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अभी क्या है जी, ये मौत क्यों आई जी? खुदा ने दी है। ये क्यों हुआ? खुदा ने दिया। अब हमने आपको बता दिया कि मौत क्यों आई है, आपके वाइटल साइंस क्यों खत्म हुए हैं, वो सो एंड सो जो रीजन थे।
हम्म।
आपको हमने बताया जलजले क्यों आए हैं, साइंस ने आपको बताया। अब यहां से जलजले के मामले में खुदा नहीं डाला जा सकता क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक्स टकराई हैं, उसकी वजह से ट्रेमर्स आए हैं, सो ऑन।
करेक्ट।
मौत को हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं ऑलमोस्ट टू एन एक्यूरेसी, ठीक है वो गलत भी हो जाता है, लेकिन ऑलमोस्ट टू एन एक्यूरेसी के कैंसर का पेशेंट है, you have 6 month, वो 6 महीने 7 महीने हो जाएंगे या 5 महीने हो जाएंगे, या कभी कभार आउटलायर्स ऐसे होते हैं कि वो 2-2 साल निकाल जाते हैं, फेयर इनफ, लेकिन हम बड़ी अच्छी पिन पॉइंट कर सकते हैं।
करेक्ट।
तो इसका मतलब हमें पता है वेदर की प्रिडिक्शन हो जी, सैलाब आ गया, अल्लाह मियां का कहर आ गया, we can predict a week in advance, और, और जैसे जैसे वो पास ज्यादा जाता है we can, आप वहां पे भी खुदा नहीं डालते, कोई नहीं कहता मौलवी साहब कल बारिश ना हो जाए मेरी खेत लगना, मौलवी नहीं। आप देखते हैं अपना ब्यूरो ऑफ मीटरोलॉजी की रिपोर्ट, आप देखते हैं अच्छा जी अगले हफ्ते का, यानी God is absolutely irrelevant in that.
हम्म।
तो इसका मतलब गॉड आहिस्ता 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 खत्म होता जा रहा है thanks to science.
करेक्ट।
तो 4D का भी करेंगे जब 4D का भी जी।
एक ना एक ना मैं एक छोटी सी चीज इसमें इंटरसेक्ट कर दूंगा, इसमें ना मेरे को थोड़ी सिंपैथी भी है, ठीक है, फॉर रिलीजियस, सॉरी, जो मजहबी माइंडेड लोग होते हैं उनके लिए, क्योंकि एक्चुअली ना एक चीज, अ, जो कि अभी, अ, I think, uh, uh, who else is in the meeting, मैं, अ, रूम में नाम नहीं सुन पा रहा।
प, प,
जी, मैं पाक पंजाबी हूँ और गुलजार भाई भी।
हाँ, हाँ जी, हाँ जी, हाय गुलजार भाई, हाय पाक पंजाबी।
पाक पंजाबी।
तो एक चीज आपने जो बहुत बात करी ना, वो है वो नशा चढ़ने वाली जो आपने बात करी ना, एक ना ह्यूम नाम का एक फिलोसोफर हुआ है, उसने बोला था कि हम, हाँ, डेविड, हाँ, डेविड ह्यूम, ओके, तो उसने ये बात बोली थी कि मैंने, अ, कि हम जो डिसीजंस लेते हैं, ओके, वो हम डिसीजंस अपने इमोशंस से लेते हैं, ओके, एंड उन डिसीजंस को जस्टिफाई करने का लॉजिक हम उसके बाद बनाते हैं।
हाँ। डेविड ह्यूम, हम्म। या
Reason and logic come after emotional decision.
ठीक है, तो जो ये जो जो इमोशनल ग्रेटिफिकेशन हमें मिलती है ना चीज़ों को जानने से, समझने से और उसके ऊपर और अपनी नॉलेज को बढ़ाने से, वो इमोशनल ग्रेटिफिकेशन दिखाना अ, लोगों को ज़रूरी है। वो इमोशनल ग्रेटिफिकेशन लोगों को एक्सपीरियंस कराना बहुत ज़रूरी है कि यार देखो, कल तक तुम जिस चीज़ को नहीं जानते थे, आज तुम उसे जानते हो। Okay, do you feel better? अब क्या होता है कि इस चीज़ के अगेंस्ट ना लोगों की एक दूसरी इमोशन कम्पीट कर रही होती है, वो होता है डर। ओके, आप किसी बंदे को यूनिवर्स का एक्सपांस दिखाते हो ना, it's it's very scary.
hmm.
Okay, जब आप टाइम स्केल दिखाते हो, ओके, छह यंग अर्थ क्रिएशनिस्ट आज भी दुनिया में इसलिए एग्जिस्ट करते हैं क्योंकि उनको चार बिलियन साल का टाइम स्केल बहुत बहुत ज्यादा डराता है।
हम्म। नहीं पसंद। हम्म।
ओके, आ, वो उधर कोई प्राइवेट चैट में कड़ाके की धमकी मिल गई है हमें। ठीक है कि ठीक है, तो आ, ये जो चीज है ना, ये जो डर वाली चीज है, ये इसके अगेंस्ट जो हमारी जो फाइट है, जो द फाइट जो कि हर रैशनल, जो एक रैशनल सोसाइटी को लड़नी पड़ती है, जिसका हम और आप एक हिस्सा है, वो ये होता है कि इस डर से, ठीक है, अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को आजाद करा कि आप कोई बात नहीं, अगर दुनिया के चार बिलियन के लाइफ साइकिल में, चार बिलियन की लाइफ साइकिल में हम बहुत छोटे हैं, कोई बात नहीं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ता, पर जो चीज हम आज और हम अपने लाइफ टाइम में करके जाएंगे उसका इम्पैक्ट आने वाले कई लाखों सालों तक हमारी स्पीशीज पे रहेगा, प्रोवाइडेड हम रैशनल रह सकें।
अच्छा, अच्छा। छोड़े यार, यार ये। यस। हम्म।
तो दैट्स वो मैं उसको इस तरह से सोचता हूँ और it's a positive way of looking at it.
या
बस मैं इतनी बात करना चाहता था।
जी, मैं इसके ऊपर इसके ऊपर थोड़ा सा एग्जांपल भी लोगों को पर्सपेक्टिव भी दे दें कि आपके इमाम गजाली ने क्या क्या तीर मार लिया उसने। इमाम गजाली का नाम जिंदा है तो किस में, उसकी थियोलॉजी में जिंदा है। औरतों को पिछले अंदर में डाल के रखो। Mathematics is a work of devils, language of the devil.
hmm, हम्म,
और on the other hand Ibn al Haytham को ही उठा लें, उनका उन्होंने दुनिया को उसका फायदा पहुंचा।
हम्म,
आइंस्टाइन ने जो हमें स्पेशल रिलेटिविटी और फिर जनरल रिलेटिविटी दी, उससे दुनिया को फायदा होना। इलॉन मस्क अगर हमें दूसरे प्लेनेट में ले जाता है और who knows after 200 years we become inter, even within 100 years we become interplanetary species. उससे कितना, यानी अगर हम इंटरप्लैनेटरी स्पीशीज बन जाते हैं then we can't be, we can't go extinct. ये वो चीज है।
मतलब
इमाम गजाली ने कौन सा तीर मार देना था आपका कि उसने, उन्होंने तो किसी स्पीशीज, इंसान को छोड़ो, किसी आम स्पीशीज का भी उसे, उसकी बातों से किसी को फायदा नहीं है।
मतलब मैं तो ये कहता हूँ इतना दूर भी अपने को जाने की जरूरत नहीं है।
या और
हमारे पंजाब वाले रीजन से एक बंदा निकला है जिसका नाम था आर्यभट्टा, ठीक है, जो कि जिसने बहुत मैथमेटिक्स दी है। ओके राइट, और कितना ढाई हजार साल पहले, ग्रीस से आर्किमिडीज I think वो 2200 2200 2300 साल पहले था।
राइट, Ar- Archimedes, yeah. 20 to 50. Yeah, I think 20 20 to 50.
250 BC
Yeah, yeah. Mm.
हाँ, तो आर्किमिडीज की जो वैल्यू है वो आज भी हम यूज़ करते हैं, जब हम ये Calculate करते हैं कि रॉकेट जब लैंड कराएँगे, ठीक है, तो कैप्सूल का स वॉल्यूम कितना होना चाहिए for it to be a safe landing.
Theorems, yeah. Mm. Mm.
क्योंकि जो आप जब वो रॉकेट आके स समुंदर में गिरेगा, तो सिर्फ़ उसका कैप्सूल गिरता है, ठीक है? तो अगर उसका और उसमें बहुत सारा मेटल होता है, तो उसके अंदर उसकी वॉल्यूम इतनी बड़ी होनी ज़रूर होती है कि एस्ट्रोनॉट्स के साथ वो फ्लोट कर जाए वापस, वो सिंक ना करे। नहीं तो वो सिंक कर जाएगा अगर उसके अंदर एयर नहीं होगी। और फिर उस कैलकुलेशन के बेसिस पे उसको लेके जाना टू the destination और वापस लेके आना।
Yeah.
इसके बेसिस पे पूरी कैलकुलेशन करते हैं कि कितना फ्यूल चाहिए, कितना रॉ कितना पावरफुल रॉकेट चाहिए, क्या ऑर्बिटल उसका वो होगा। हाँ, बस thank you so much.
Yeah.
It was always it's always good.
हाँ सर, बहुत शुक्रिया। Thank you sir, बहुत शुक्रिया आपका इधर आने का। अ, प्लीज़ अगली दफ़ा अगली दफ़ा भी आया
बहुत शुक्रिया।
Thank you सुनने के लिए प्लीज़।
कीजिएगा। ये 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 बड़े
मैं जब भी मैं टाइम लगेगा मैं आऊँगा आपके पास। Thank you.
Because it's very important कि ये साइंस का जो पं पाक पंजाबी ने बताया, ये तजस्सुस ये बड़ा नशा है ये। ये जब आप देखना शुरू करते हैं और इसका जो आपकी एक्स्पोनेंशियल ग्रोथ आपकी सोच की जो होती है, I think ये अ, वैसे नहीं हो सकती। I mean uh uh uh, anyway so thank you sir, बहुत
हाँ,
और ये नुआंस
शुक्रिया।
सो इसमें ल अ, लास्ट में जाते जा
जी, जी, नुआंस एथियस्ट ने एक बहुत इम्पोर्टेंट बात की कि वो जो डर खत्म करने वाली है, तो ये मैथमेटिक्स में और फिज़िक्स में जब आप घुसते हैं, वो एक जब उससे हमारी इनसिग्निफिकेंस हमें पता चलती है, शुरू में शायद डर लगे, लेकिन वो it turns into a form of spiritual feeling.
हाँ।
ये लोग इससे घबराने की बजाय उसमें एक फिर एक नशा तजस्सुस जो आपने बात की, तो वो आपका बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि उस डर को खत्म करना है हमें।
मैंने इसमें मैं मैंने इसमें पता नहीं पहले कभी कहानी सुनाई कि नहीं सुनाई, कि जब ये बहुत पहले की बात है, कोई 15, 16, 17 साल पहले की। So I understand that part. मुझे डिप्रेशन तो नहीं हुआ था, लेकिन मुझे इनसिग्निफिकेंस का यानी ये डिप्रेशन ही हुआ था। जब मैं ये यूनिवर्स को की जो टाइम स्केल्स की जो आपने बात की ना कि टाइम स्केल्स और जिसका स्पेस है, जो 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 इसकी वास्टनेस है, वो इतनी आपको हम पहाड़ के सामने जब जाते हैं, you know when you go into a ragged uh, mountain आपको अपना एहसास होता है यार इससे फिसल गया तो मेरी तो हड्डी पसली नहीं बचनी।
hmm. hmm.
And when you look up के पहाड़ को and I have said it before कि मेरा बचपन में एक एक्सपीरियंस था अ, कि मैं फैसल मस्जिद में उस वक़्त दिन के वक़्त वो नहीं होता लेकिन जो शाम का जो ट्वाइलाइट का जो पीरियड था ना उसमें मैंने ऊपर देखा मार्गला की पहाड़ियाँ ऐसी ऊपर खड़ी हुई हैं and I was a kid at that time and I was in awe of that.
hmm. hmm. हुँ।
फिर उसके बाद जब ये मैंने नेचर को देखना शुरू किया और यूनिवर्स के ऊपर जो एस्ट्रोफिजिक्स में जो एकदम से इंटरेस्ट डेवलप हुआ, पता नहीं किस तरह हुआ, डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह देख के।
हुँ।
तो एक दफा का जिक्र है कि I was almost convinced कि you know ये जो यूनिवर्स है हमारे खुदाओं ने नबियों मजहबों ने जो बताई है, इनको कुक कख नहीं पता इनको इनको कख नहीं पता, इनको कुछ नहीं पता ब्लैक होल क्या है, इनको ये नहीं कुछ स्पीड ऑफ लाइट का नहीं पता, इनको नहीं पता कि कितना वास्ट हमारा सिर्फ सोलर सिस्टम है। They know absolutely nothing. I was convinced by that point.
वो तो ए, मैं पंजाबी एक डिस्कशन में कोई ऐसे ही बोल रहा था कि हमारे एंसेस्टर्स को तो ब्लैक होल का पता था। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਐਂਸੈਸਟਰਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੁਆਂਢੀ ਆਪਣੀ ਮੱਝ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਬਲੈਕ ਹੋਲ ਦਾ ਪਤਾ।
हाँ। <laughs> एग्जैक्टली कख नहीं। मैं मैंने भी बताया उन्होंने कुरान में से व्हाइट होल भी अभी निकाल देना, सब्र करें जरा, वो भी वो भी निकलेगा अभी। और वो कहेंगे वो व्हाइट होल जो है ना वो on the other end, that's the other end of समावात, वहां पे अल्लाह मियां और वो बैठे हुए हैं। एनीवे, तो जब when I was convinced of that कि इनको कुछ नहीं पता, I remember कि मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया अपने दोस्तों के साथ। I I don't anyway, खैर अब तो वो होता है यार। That was my one and second last experiment, but anyway, तो मैंने कुछ वो वो होती नहीं वो घास, उसको स्मोक किया मैंने। अब उस वक्त अब मैं I I used to wonder, मुझे कॉन्स्टेलेशन वगैरह को देख के उस वक्त खैर ऐप्स वगैरह नहीं थी, अब तो मेरे पास वो स्काई गाइड की ऐप है, मैं उस पर देखता होता हूँ कि कौन सी कॉन्स्टेलेशन और व्हाट स्टार is that वगैरह। खैर उस वक्त नहीं, but every time I looked up in the night sky, I was always in awe कि ये कितने सितारे हैं। एंड I think उन्होंने गिवन क्लियर, अगर आप किसी क्लियर नाइट पे जाते हैं, we we see something like 10,000 stars, something like that, but 10,000 is nothing you know on the scale of even Milky Way पे। सो अब मुझे एकदम से इतनी इनसिग्निफिकेंस हुई, और उसमें कुछ उसका भी था असर, इतनी इनसिग्निफिकेंस हुई, मैंने मैंने रोला मचा दिया अपने। मेरा दोस्त था वो माइकल और लूक था, उसके साथ हम हैंग आउट करते होते थे। मैं उसको कही जाऊं कि ये क्या है, हम ऐवें ही यहाँ पे आए हैं, you know. मुझे एक बड़ा एक सडन बाउट ऑफ डेस्परेशन और इनसिग्निफिकेंस हुई कि मैंने कहा क्या फायदा है, let's just make a spaceship के अगर कोई black hole, wandering black hole आता है और वो हमारी सोलर सिस्टम को स्वॉलो कर जाता है तो we can get on a spaceship and we can get out of that.
हाँ।
<laughs> So anyway, so I I just had this बड़ी एक अजीब सी फीलिंग। तो मैं, मेरे उन्होंने दोस्तों ने, मैं भी बड़ा सेंसर करके आपको बता रहा हूँ, खैर उन्होंने you know like I just, but उसके बाद से मुझे ये इनसिग्निफिकेंस का जो खौफ है ना, I mean within that period है, यानी कि overnight after certain time like five maybe महीने दो महीने या मे बी पांच छह महीने बाद, सिग्निफिकेंस का खौफ नहीं मुझे कभी। जब लोग मुझे कहते हैं ना कि हमें बड़ा भाई हम तो बड़े इनसिग्निफिकेंट है, मुझे इसमें बिल्कुल भी ना डर आता ना खौफ आता। और ये मैं लोगों को कहता हूँ कि ये जो मजहब है ना, ये आपको उस सो कॉल्ड इनसिग्निफिकेंस से निजात दिलाने की अटेम्प्ट करता है। कोई बात नहीं, मौत से कुछ नहीं होगा। इनके सामने मीटियोर भी आता है वो ना, वो जब फिल्मों में दिखाते होते हैं, हॉलीवुड की फिल्मों में, जी मीटियोर आ रहा है तो जी वो वेटिकन में दवाएं मांग रहे हैं, वो मंदिरों में मांग रहे हैं, और ये मक्के में दुआएं मांग रहे हैं कि अल्लाह भी बचा ले। मैं कहता हूँ क्यों बचा ले, आपको तो डर ही नहीं होना चाहिए कि आए जी जमीन फटे, हम बाद में सीधा ऊपर वो आसमान में से सुराख होगा, ब्लैक होल होगा, we will be teleported to you know अल्लाह मियां की जन्नत में हम चले जाएंगे। लेकिन ये एक ऐसी सर्वाइवल के अगेंस्ट एक इनसिग्निफिकेंस है। लेकिन जब हम इनसिग्निफिकेंट खैर उसमें तो हम सारों के लाले पड़े हुए होंगे जब हमें पता चलेगा कि एक बहुत बड़ा मीटियोर आके टकराने लगा। लेकिन हम मौत को मेरे व्यू में and you guys are here as well, we can we are probably better equipped to embrace मौत क्योंकि हम अपनी इनसिग्निफिकेंस को मान चुके हुए हैं। You know, like I mean, if, if the universe is going to live for 1 trillion years और फिर the last atoms will die, I mean, it's insignificant और ये इररेलेवेंट है हमारे लिए कि whether that happens in 1 trillion years or 10 trillion years. I mean, oh, it doesn't make any difference. लेकिन इनको ये चीज हजम नहीं होती because इनको लारा लगाया हुआ है and that Lara, I think I think we are probably in a better position. चलें जी
Correct वो एक वो एनालॉजी इसकी आई थिंक रिचर्ड डॉकिंस देता है या क्रिस्टोफर हिचेंस ने दी थी कि इमेजिन आप यू आप एक बहुत अच्छी पार्टी में हो, ओके।
yeah.
अब आपका उस पार्टी से जा हिचेंस ने दी थी।
हिचेंस ने दी थी।
अब आपने आपका उस पार्टी से जाने का टाइम हो गया और लेकिन आपको ये बता दिया जाएगा कि इस पार्टी से आप निकलोगे, आपका जाने का मन नहीं है, पर एक और इससे भी अच्छी पार्टी है जहां आप जा रहे हो, ठीक है।
Yeah. हाँ। हम्म हम्म
It's easier to leave that party, वो पार्टी छोड़ना आसान है।
हम्म
फिर आपको ये बता दिया जाए किसी को कि आप चले जाओगे लेकिन फिर ये पार्टी परमानेंटली चलती रहेगी, उसके लिए जाना बहुत मुश्किल है, ठीक है।
ठीक। You're not and you're not allowed to leave that party.
या और जो थर्ड वाला है जो कि आई थिंक इज अंडरस्टैंडिंग कि आप इस पार्टी से चले जाओगे लेकिन ये पार्टी भी काफी लंबे टाइम तक चलेगी, पर फिर ये पार्टी भी खत्म होने वाली है, okay.
Hmm.
That is a more easy, that that is reality, okay.
Yes.
वो यूनिवर्स की रियलिटी वो है कि आप जहां से चले जाओगे, चाहे इसके बाद एक बहुत लंबे अरसे तक ये यूनिवर्स रहेगा, पर then because of the laws of physics इसकी एक एंड डेट है, okay.
आए कोई बात नहीं। हम्म
It's okay, everything ends, okay. अपना ज-, जितना टाइम हमें मिला है उतने में हम जो कंट्रीब्यूशन करेंगे उसके बाद हम करेंगे और फिर चले जाएंगे। That's it.
Hmm. It's not that scary. It's not that scary at all.
Yeah.
चले बहुत शुक्रिया सर आने का।
Uh, thank you.
Thank you very much sir, दोबारा भी आइएगा।
Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
अच्छा जी, मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।